करेंगे Question no 7। इसमें हमें कहा है Harsha made a wind chime using frame and metal rods. Harsha ने एक विंड चाइम बनाई है using frame and metal rod और उसने 8 होल पंच करे हैं। देखो बच्चा, first hole, second hole, third hole, fourth, fifth, six, seven, eight, 8 holes punch करे हैं और ईच होल के बीच में जो डिस्टेंस है 2 सेंटीमीटर है। And then hung 6 metal rod from the frame. उसने क्या किया, 6 मेटल रॉड हंग कर दी, टांग दी। जैसे एक मेटल रॉड ये होगी, फर्स्ट रॉड की लेंथ 6 सेंटीमीटर है, ये याद रखना। बीच में एक स्पेस छोड़ी, यहाँ पर भी हम मान लेते हैं कि एक रॉड आई होगी लेकिन उसे लगाई नहीं है, लेकिन हम मान के चलेंगे कि उसने लगाई है, हम सम सॉल्व करने के लिए। तो ये कंस्ट्रक्शन में मान लो आ जाएगा। और उसके अलावा ये थर्ड रोड हो गई, ये फोर्थ हो गई, ये फिफ्थ रोड हो गई, ये सिक्स्थ हो गई, और फिर जो सेवन्थ रोड भी मिसिंग है उसकी, उसको भी हम डॉटेड ड्रॉ कर लेंगे, इमेजिनरी रोड मान लेंगे, ठीक है। तो अब टोटल उसने तो 6 रोड्स लगाई, लेकिन हम ये मान के चलेंगे कि टोटल रोड्स कितनी है, 8 है, ठीक है, और 2 इमेजिनरी रोड्स हमने लगा ली। तो इसमें बच्चा जो ये फर्स्ट टर्म है, फर्स्ट रोड की लेंथ होगी ना, फर्स्ट टर्म ऑफ एपी रहेगी विच इज 6 सेंटीमीटर, और सेकंड रोड ए टू होगी, ठीक है, और थर्ड रोड की लेंथ ए थ्री, और जो ये वाली रोड है जिसकी लेंथ हमें फाइंड करने को कहा है, हमें क्या फाइंड करना है, length of the rod P, ये पी रोड है तो ये फोर्थ रोड है, तो इसको हम ए फोर मान के चलेंगे एपी में, ठीक है, और <clears throat> ए फोर हो गया, फिर देन ए फाइव, और ऐसे करते करते लास्ट रोड जो है ना बच्चा ए एट होगी। तो अब हमें कैसे पता चलेगा कि ये एपी ही है फॉर्म हो रही है, ये हम कैसे प्रूव करेंगे। अब देखो बच्चा, उन्होंने कहा कि the ends of the metal rods are align over a line, ये तभी अलाइन होंगे जब ये बराबर बराबर इंक्रीज होंगी। देखो बच्चा, अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर दूं, यहाँ पर एक फर्स्ट रोड 6 सेंटीमीटर की, जैसे कि मैंने बताया। अब जो सेकंड रोड इंक्रीज हुई वो कितनी इंक्रीज हुई, इतने पोर्शन से मान लो डी इंक्रीज हुई। अब अगर मान लो थर्ड रोड आएगी ना, वो कितनी इंक्रीज होगी, अगर वो डी इंक्रीज होगी ना, मान लो ये इत-, यहाँ से लेके यहाँ तक इतनी बढ़ गई सेकंड रोड के कंपैरिजन में, तो ये स्ट्रेट लाइन में आएगी। लेकिन अगर मान लो अब मैं फोर्थ रोड को ज़्यादा बड़ा ले लूँ, डी, डी यहाँ तक ले लूँ, तो ये स्ट्रेट लाइन में अलाइन नहीं होगी। ये लाइन देखो बच्चा टर्न कर जाएगी, यहाँ तक स्ट्रेट आ रही थी और यहाँ बेंड हो गई लाइन, तो स्ट्रेट लाइन में नहीं आएगी। स्ट्रेट लाइन में तब आएगी जब डिफरेंस जो है कॉमन रहेगा कॉन्सेक्यूटिव लेंथ के बीच में, ठीक है। तो कॉमन डिफरेंस कब होता है, जब टर्म्स एपी में होती है। तो इसलिए हम जब भी ऐसा लिखा होगा ना ends of the metal rods are align, तो हम length of the metal rods को क्या कर लेंगे बच्चा, एपी में मान लेंगे। तो फर्स्ट टर्म ए सिक्स है और ए एट की लेंथ भी हमें दी हुई है, कितनी, 29 सेंटीमीटर। अब ए एट इज इक्वल टू क्या है बच्चा, 29 सेंटीमीटर। तो हम एन टर्म का फॉर्मूला यूज करेंगे। एन टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, A N is equal to A plus N minus one D, ये फॉर्मूला होता है। तो यही फॉर्मूला लगाते हुए हम इसको सॉल्व करेंगे। First term of A P A, A की जगह आप 6 ले लो, then N minus one, N कितना है 8 लेंगे, eight minus one into D, D हमें फाइंड करना है, डी हमें नहीं पता कि कितनी कितनी इंक्रीज हो रही है रोड जो है, इज इक्वल टू 29। अब देखो बच्चा, 6 प्लस एट माइनस वन क्या हो जाएगा, seven D is equal to 29। अब seven D is equal to क्या होगा, 29 minus six, seven D is equal to twenty three.
And D is equal to twenty three upon seven centimetre यानी कि कॉमन डिफरेंस हमारा ट्वेंटी थ्री सेंटीमीटर आ गया। लेकिन हमें कौन सी रोड की लेंथ निकालनी थी? ए फ़र्स्ट रोड की लेंथ सिक्स थी है, ये ए टू हो गई, ये ए थ्री हो गई, ये ए फोर हो गई। हमें ए फोर्थ यानी कि फोर्थ रोड की लेंथ निकालनी थी तो हम क्या करेंगे, हम फोर टर्म निकालेंगे सीपी की। तो ए फोर हमें फाइंड करना है तो फॉर्मूला लगा देंगे एन टर्म का। ए की जगह सिक्स एन तो ए फोर रहेगा इसमें, क्योंकि ए फोर निकाल रहे तो एन फोर रहेगा, माइनस वन और डी हम फाइंड कर चुके हैं अभी ट्वेंटी थ्री अपॉन सेवन। अब देखो बच्चा, six plus four minus one क्या होगा, three three multiply twenty three upon seven, ठीक है? तो six plus three into twenty three, sixty nine upon seven. अब एलसीएम ले लो, वन और सेवन का एलसीएम सेवन आ गया, वन के टेबल में सेवन सेवन पे आता है तो सिक्स सेवन का हो जाएगा, forty two plus sixty nine, और forty two plus sixty nine करेंगे तो हमें वन हंड्रेड इलेवन मिलेगा अपॉन में सेवन, तो one hundred eleven upon seven centimetre length रहेगी रोड पी की। तो ऑप्शन डी हमारा आंसर है।